नमस्कार, मैं योगेंद्र शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। वह सर्वप्रथम आप सभी से यह निवेदन करता हूं कि इस एपिसोड को आप आखिर तक देखें और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए व साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व घंटी का बटन दबाइए ताकि आगे आने वाली वीडियोस भी आपको समय पर प्राप्त होती रहे। चलिए आगे चर्चा करते हैं। अभी पिछले अध्याय में आपने कर्क लगन के योग कारक, मारक व समग्रह के बारे में जानकारी प्राप्त की। आज हम इससे आगे सिंह लगन के बारे में चर्चा करेंगे। वह सिंह लगन के योग कारक, मारक व सम ग्रहों के बारे में विस्तार से जानेंगे। और मेरा आप सभी दर्शकों से यह निवेदन है कि आप इस एपिसोड को अंत तक देखिएगा ताकि आपको सिंह लगन में कौन-कौन से योग कारक ग्रह, मारक ग्रह व समग्रह होते हैं, उनको कैसे जाना जाता है, उसके बारे में जानकारी प्राप्त हो पाए और आप उस जानकारी को अच्छे से सीख पाएँ और इसी एपिसोड से आप अपनी कुंडली का विवेचन करना शुरू कर पाएँ। चलिए अब इस विषय को हम चार्ट पर समझते हैं। आइए इस चार्ट के ऊपर चर्चा करते हैं। मित्रों, इस चार्ट के ऊपर यहाँ पर राशि और उनके स्वामी लिखे गए हैं। साथ ही ग्रहों की आपस में मित्रता व शत्रुता का चार्ट भी बना हुआ है। इस विषय पर हम चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि पिछले पाठों में आप इन चीज़ों को अच्छे से जान चुके हो। हम सीधे लगन कुंडली के ऊपर चर्चा करेंगे और जानेंगे इस कुंडली के योग कारक व मारक ग्रहों के बारे में। सर्वप्रथम यहाँ पर आप देखिए 5 नंबर लिखा हुआ है पहले भाव में। 5 नंबर का मतलब हुआ सिंह राशि और सिंह राशि के स्वामी हुए सूर्य। सूर्य इस कुंडली के लग्नेश हुए और लग्नेश होने के नाते और प्रथम त्रिकोण में स्थान प्राप्त होने के कारण सूर्यदेव इस कुंडली में सबसे ज़्यादा बलिष्ठ और शुभ योगदायक फलदायक ग्रह बने। इसलिए पहले योग कारक ग्रह हुए इस कुंडली में सूर्यदेव और सूर्यदेव ही इस कुंडली के मकान मालिक बने और सर्व सर्वशक्तिशाली होने के कारण सूर्यदेव ने अपने अलग-अलग भावों को, अलग-अलग ग्रह को जो प्रतिनिधित्व प्राप्त किया वह इस प्रकार है। दूसरे भाव के अंदर सूर्यदेव ने बुध देव को स्थान दिया। बुध देव जहाँ पर 6 नंबर लिखा हुआ है, 6 नंबर का मतलब हुआ कन्या राशि और कन्या राशि के स्वामी है बुधदेव। बुधदेव को सूर्यदेव से धन कुटुंब वाणी व साथ ही आय भाव और बड़े भाई बहन का प्रतिनिधित्व प्राप्त हुआ।
और यहाँ पर अगर हम देखें तो द्वितीय भाव जो मारक की श्रेणी में आता है, अगर हम इसको सीधे देखें तो लोग सभी इसको कहेंगे कि ये मारक है, लेकिन यहाँ पर एक और थ्योरी है कि अगर मारक भाव का स्वामी लग्नेश का मित्र है तो वह मारक नहीं हो सकता है। इसलिए आप बुध देव को इस कुंडली में योग कारक ग्रह की श्रेणी में रख सकते हैं और इस कुंडली में बुध देव को भी योग कारिकता प्राप्त हुई। इसी तरह से अब हम आगे चलते हैं। सूर्य देव ने शुक्रदेव को जहाँ तीसरे भाव में सात नंबर राशि लिखी हुई है, सात नंबर राशि का मतलब हुआ तुला राशि, और तुला राशि के जो स्वामी हैं वह है शुक्रदेव। सूर्यदेव ने शुक्रदेव को तीसरा भाव पराक्रम, मेहनत व दसवां भाव व्यवसाय आजीविका का स्वामित्व प्रदान किया। एक भाव त्रिसढ़ाए व एक भाव केंद्र में प्रदान किया, जिस कारण शुक्रदेव इस कुंडली के लिए समग्रह साबित, समग्रह बन गए। समग्रह होने के कारण, लेकिन शुभ ग्रह होने से केंद्राधिपति दोष भी शुक्रदेव को लगा, इस कारण इसे हम मारक भी मान सकते हैं। सम और मारक दोनों कैटेगरी में आप शुक्रदेव को रख सकते हो। वैसे अधिकतर हम इन्हें मारक केंद्राधिपति दोष लगने के कारण इन्हें मारक ही श्रेणी में रखते हैं। इसके बाद आगे सूर्यदेव ने इस कुंडली में मंगल देव को चौथा भाव, यानी कि जहां आठ नंबर राशि लिखी है, आठ नंबर राशि का मतलब है वृश्चिक, वृश्चिक राशि के स्वामी हुए मंगल, और मंगल देव को यहाँ पर चौथा भाव सुख सुविधा माता वाहन व नौवा भाव धर्म पिता भाग्य का स्वामित्व प्रदान हुआ, और एक भाव केंद्र में व एक भाव त्रिकोण में मिला, जिस कारण मंगल देव इस कुंडली में पूर्ण योग कारक ग्रह बने और सबसे ज़्यादा शुभ फलदा फल प्रदान करने वाले योग ग्रह इस कुंडली में बनेंगे। इसी श्रेणी में आगे चलते हुए सूर्यदेव ने गुरुदेव को इस कुंडली में पांचवा स्थान पंचम भाव का स्वामी बनाया। पंचम भाव जहाँ नौ नंबर राशि लिख, नौ नंबर लिखा है, नौ नंबर का मतलब हुआ धनु, धनु राशि, धनु राशि और धनु राशि के स्वामी हुए गुरुदेव। गुरुदेव को पांचवा स्थान संतान, अनसर्टेन गेन, विद्या का कुंडली में आठवां स्थान, आठवां भाव का भी स्वामित्व प्रदान हुआ जो ऑब्स्टेकल का है, लेकिन लग्नेश के मित्र होने के कारण गुरुदेव को इस कुंडली में योग कारक ग्रह की श्रेणी में रखा गया और गुरुदेव इस कुंडली में योग कारक ग्रह बने।
अब आगे देखते हैं छठा भाव। छठे भाव में जहाँ दस नंबर लिखा है, दस नंबर का मतलब हुआ मकर राशि और मकर राशि के स्वामी हुए शनिदेव। शनिदेव को सूर्यदेव से इस कुंडली में छठा भाव जो रोग ऋण दुर्घटना मुकदमा व सातवां भाव दाम्पत्य सुख का स्वामित्व प्राप्त हुआ, जिस कारण एक भाव केंद्र में वह केंद्र में वह एक भाव त्रिक में मिला। केंद्र में जो भाव है वह अष्टम द्वादश थ्योरी के कारण और लग्नेश का अति शत्रु होने के कारण मारक हुआ और त्रिक वैसे ही एक बुरा भाव है। दोनों बुरे भावों के स्वामित्व मिलने के कारण शनिदेव इस लगन कुंडली में सबसे ज़्यादा मारक ग्रह बने और मारक ग्रह की श्रेणी में स्थान प्राप्त हुआ। अब आगे चलते हैं। आगे द्वादश भाव जहाँ पर चार नंबर लिखा है, चार नंबर का मतलब हुआ कर्क राशि और कर्क राशि के स्वामी है चंद्रमा। चंद्रमा को बारहवें भाव का स्वामित्व प्राप्त हुआ। बारहवां भाव हमारा हॉस्पिटल, व्यव और रोग का है, जो विदेश यात्रा का है, जहाँ पर हमें एक त्रिक केंद्र स्थान प्राप्त होने के कारण हम भी ये ये भाव भी मारक की स्थिति में आकर चंद्रमा यहाँ पर इस लगन में मारक कहलाए। अब हम देखते हैं यहाँ पर जो योग कारक ग्रह हैं वह इस प्रकार हैं। सूर्य, बुध, मंगल, गुरु, यह इस लगन कुंडली में योग कारक ग्रह बने। शनि और चंद्रमा इस ग्रह लगन कुंडली के लिए मारक ग्रह हैं। शुक्र यहाँ पर समग्रह है और अपनी अपनी दशा अंतर्दशा में अपनी योगकारिकता, मारक मारकत्व और समग्रह होने के कारण आप जातक को अपने अनुसार अपनी दशा अंतर्दशा में शुभ और अशुभ फल प्रदान करते। दोस्तों, आज आपने सिंह लगन के योग कारक, मारक व समग्रह के बारे में जानकारी प्राप्त की और मैं उम्मीद करता हूँ इस जानकारी से आप अभी से कुंडली के विवेचन में मदद प्राप्त कर पाएंगे और शुरुआत कर पाएंगे और धीरे-धीरे आप अपनी प्रैक्टिस को आगे ले पाएंगे। आज जो आपने जानकारी प्राप्त की उसके अंदर मैं आपको एक महत्वपूर्ण चीज़ और बताना चाहता हूँ कि हमारे कुंडलियों के अंदर योग मारक ग्रह तो हमेशा हम लोगों को अशुभ फल प्राप्त करते हैं।